जब जब वो इंटरव्यू आया तो मुझे वही चीज़ सबसे ज़्यादा हर्ट हुआ और बहुत फील हुआ कि खेसारी जी को ये सब बोलना नहीं चाहिए था, बिल्कुल भी नहीं बोलना चाहिए था। किसी की तुलना किसी चीज़ से करना ये बहुत वाहियत बात है, ये नहीं करना चाहिए।
हम्म।
वो इतने बड़े एक्टर होने के बाद में अगर वो किसी के लिए भी ऐसे बोल रहे हैं तो वो चीज़ बहुत गलत है, मैं उसके खिलाफ़ हूँ।
हम्म।
काजल जी ने अभी तक कभी कुछ मतलब खेसारी जी के खिलाफ़ कुछ भी नहीं बोला है। इतने साल हो गए हैं, उन्होंने बोला कि चलो जो हो गया सो हो गया, बट कहीं ना कहीं इसमें जो गलती है थोड़ी सी खेसारी जी की है।
अक्षरा जी भी है। आपने अभी सुना होगा अनुपमा यादव जी के साथ भी क्या हुआ, कहीं ना कहीं महिलाओं को दबाया जा रहा है, आप मानती हैं ये चीज़?
अनुपमा यादव जी के साथ भी हाँ जो चीज़ हुआ। देखिए हाँ, वो तो चीज़ यहाँ पे है।
क्या शुभी शर्मा काजल राघवानी के साथ है?
मैं बिल्कुल हूँ उन मैं उनके साथ में, मैं काजल जी के साथ में एकदम हूँ, वो दोस्त भी है मेरी।
जी।
इवन हम लोगों ने काफ़ी सारी पिक्चरें भी साथ में की हैं।
हम्म।
तो काजल जी आ, मैं एकदम उनके साथ में हूँ, वो जो कह रही हैं वो काफ़ी हद तक बहुत कुछ सही है। काजल जी ने बताया जितने भी जो कुछ हीरोज़ हैं वो वाकई में यही चीज़ बोलते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कई तो हीरो इवन यहाँ तक कहते हैं कि हमारी वाइफ पागल है, मेंटल है, दौरे आते हैं, ऐसी है वैसी है, झगड़ा करती है और मैं तो उसको छोड़ने छोड़ने वाला हूँ। मतलब एक इतनी इमोशनली एक स्टोरी वो लोग क्रिएट करते हैं ना कि अगले को ऐसा लगता है कि हाँ यार बेचारा कितना फंसा हुआ है, माय गॉड।
हम्म। बेचारा। हम्म।
मैं हूँ, मैं अपने मैं अपने दम पे आज तक मैंने काम किया और मैं अभी भी अपने दम पे काम कर रही हूँ, तो मुझे किसी का फ़र्क ही नहीं पड़ता है कौन सपोर्ट कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, कौन पिक्चर से हटवा रहा है, कौन क्या कर रहा है। मुझे तब भी नहीं था फ़र्क और ना ही मुझे आज है।
नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। फिर से एक बार पटना में आपको बता दें कि भोजपुरी इंडस्ट्री के सितारों का तांता लग चुका है और हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए शुभी शर्मा जी हैं, सीधे जुड़ेंगे। पहले तो बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
नमस्ते आप सभी का, जितने भी दर्शक मुझे देख रहे हैं और जितने भी मेरे फैंस हैं, श्वेतागण हैं, उन सभी को शुभी शर्मा का प्यार भरा नमस्कार। और आपको हाय, कैसी हैं आप?
हम्म, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं?
मैं बहुत ज़्यादा अच्छी हूँ। मैं बिहार जब भी आती हूँ, इवन पटना जब भी आती हूँ तो मैं और खुश हो जाती हूँ और अच्छी हो जाती हूँ।
जी, पटना के लोग प्यार भी आपसे काफ़ी ज़्यादा करते हैं।
बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, जो मतलब एक होता है ना कि आप बिहार के नहीं हो तब भी बिहार के लोग आपको इतना प्यार करते हैं, तो वो प्यार कुछ खास होता है, स्पेशल प्यार होता है वो।
हम्म। अच्छा, आप आई हैं पटना, एक इवेंट शो में आ रही हैं, अवार्ड शो में आई हैं, कैसा लग रहा है? और काफ़ी और सितारे भी आ रहे हैं, कहीं ना कहीं ये मौका हो जाता है सबसे मिलने का भी।
मुलाकात करने का हो जाता है।
जी।
पूरी इंडस्ट्री में से बहुत सारे आते हैं, जिनका शूट चल रहा है उनको छोड़ के बाकी अधिकतर इंडस्ट्री के सारे लोग आते हैं, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर्स, हीरो, हीरोइंस काफ़ी सारे आते हैं।
हम्म। हम्म।
तो वैसे तो हम लोग का मिलना बहुत कम हो पाता है सब लोग का एक साथ, बट जब अवार्ड शोज़ होते हैं, प्रीमियर्स होते हैं, तो सब लोग का एक साथ मिलना होता है।
जी। हम्म। शुभी जी, मेरा एक सवाल है, हमेशा भोजपुरी इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो विवादों से घिरी रहती है, लेकिन जब हम पर्सनली सबसे मिलते हैं तो काफ़ी अच्छे बातचीत भी होती है, काफ़ी अच्छे कोऑपरेटिव भी होते हैं, पर ऑन कैमरा ऐसा क्या हो जाता है कि अभी आप देख ही रहे होंगे जिस तरीके का माहौल चल रहा है, काजल राघवानी ने भी खुल के आप लोगों का सपोर्ट मांगा है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म, हम्म।
क्या शुभी शर्मा काजल राघवानी के साथ है?
मैं बिल्कुल हूँ उन मैं उनके साथ में, मैं काजल जी के साथ में एकदम हूँ, वो दोस्त भी है मेरी।
जी।
इवन हम लोगों ने काफ़ी सारी पिक्चरें भी साथ में की हैं।
हम्म।
तो काजल जी आ, मैं एकदम उनके साथ में हूँ, वो जो कह रही हैं वो काफ़ी हद तक बहुत कुछ सही है।
जी।
और देखिए मेन मेन चीज़ ये है कि जितनी भी एक्ट्रेस हैं और जितने भी हमारे हीरो हैं, सब लोगों को बॉन्डिंग अच्छा अच्छा करना चाहिए, इज़्ज़त करनी चाहिए, रिस्पेक्ट करनी चाहिए।
जी।
किसी के साथ भी ऐसा कुछ ना हो, कुछ भी बात ऐसी ऐसी ना हो कि अगले को इतना गुस्सा आ जाए कि फिर वो भी बोलने पे मजबूर हो जाए।
जी।
तो ऐसा कुछ चीज़ नहीं होना चाहिए कि जैसे कि अभी काजल काजल जी ने जो तीन चार साल बाद वो बोल रही हैं, तो खेसारी जी ने कुछ तो ऐसी बात कही उनके लिए कि उनको उनको वो स्टेप उठाना पड़ा।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
वरना काजल जी ने अभी तक कभी कुछ मतलब खेसारी जी के ख़िलाफ़ कुछ भी नहीं बोला है। इतने साल हो गए हैं, उन्होंने बोला कि चलो जो हो गया सो हो गया, बट कहीं ना कहीं इसमें जो गलती है थोड़ी सी खेसारी जी की है। जब उन्होंने अपना इंटरव्यू किया था तो उस इंटरव्यू में उन्होंने कुछ कुछ बातें ऐसी बोली थी जो उनको नहीं बोलनी चाहिए थी और जो उनको ये सब बातें शोभा भी देता नहीं है बिल्कुल भी।
जी।
आप इतने इतने बड़े एक्टर हो, आर्टिस्ट हो, आपको जनता इतना मानती है, इवन हम भी लोग उनकी इज़्ज़त इज़्ज़त करते हैं, बहुत अच्छे एक्टर हैं, इंसान हैं, बट वहाँ पे जाके जो उन्होंने बोला, I think इनके सुभाष शुभांकर शर्मा जी के यहाँ, मिश्रा जी के यहाँ पे जो उन्होंने बोला, वो मुझे भी, मैंने देखा था वो पूरा एपिसोड, बट नहीं बोलना चाहिए था, गलत है ये वाली बात।
जी, जी, शुभांकर मिश्रा। हम्म, हम्म, जी। मैम मैं ये भी एक सवाल है क्योंकि पिक्चरों में, फिल्मों में महिलाओं का भी पूरा योगदान रहता है।
हम्म। फुल योगदान है।
हाँ, हीरो हीरोइन के बिना कुछ नहीं है और कोई बिना हीरोइन के पिक्चर नहीं बना सकता, ये फैक्ट है, आपको रखना ही पड़ेगा।
हम्म,
लेकिन भोजपुरी इंडस्ट्री में यूनिटी क्यों नहीं है, स्पेशली महिलाओं के बीच? क्योंकि हमेशा ही ये पहला केस नहीं है, इसके पहले अक्षरा जी भी है, आ, आपने अभी सुना होगा अनुपमा यादव जी के साथ भी क्या हुआ।
हम्म। अनुपमा यादव जी के साथ भी हाँ जो चीज़ हुआ।
कहीं ना कहीं महिलाओं को दबाया जा रहा है, आप मानती हैं ये चीज़?
देखिए हाँ, वो तो चीज़ यहाँ पे है, कहीं ना कहीं पता नहीं क्यों, मतलब इसी वाली इंडस्ट्री में ऐसा नहीं है कि आप लोग स्पेशली बोले भोजपुरी में ऐसा है, नहीं, ये बॉलीवुड में भी है, टॉलीवुड में भी है, इवन सब जगह पे पता नहीं क्यों ऐसा होता है कि कि जो यहाँ के लोग होते हैं वो चाहते हैं हीरोइंस आगे बढ़े ही नहीं या वो खुल के कुछ बोल नहीं पाए, चीज़ें नहीं।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
हर इंडस्ट्री में ऐसा होता है कि एक्ट्रेस को दबाया जाता है, और क्यों वो मुझे अभी तक भी नहीं आता है समझ में। मेरा जहाँ तक खुद का अगर मैं सेल्फ के लिए बोलूँ तो मुझे हमेशा यही लगता है कि अपनी बातों को रखना चाहिए और कभी भी किसी से दबना तो कभी भी नहीं चाहिए। मैं हूँ, मैंने आज तक खुद ने ही इतनी सारी मूवीज़ की है, पिक्चरें की, खुद के बलबूते पे ही काम किया है, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता किसी से भी।
हम्म।
किसी हीरो से, प्रोड्यूसर से, डायरेक्टर से, मुझे सिर्फ जो फ़र्क पड़ता है वो अपनी ऑडियंस से, अपनी जनता से, जिन्होंने मुझे इतना प्यार दिया है।
हम्म।
बाकी मुझे इनमें से मुझे ऐसा भी नहीं कि मुझे इसके साथ काम करना उसके साथ नहीं, मैंने सबके साथ में बहुत पिक्चरें की हैं और अब चाहे मैं काम करूँ उन लोगों के साथ में नहीं करूँ, मुझे उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
अगर हम आपकी बात करें, आपने तो कई सुपरस्टार्स के साथ भी काम किया है, खेसारी के साथ भी, पवन के साथ भी, लेकिन हम अगर आपके बारे में जानते भी हैं और हमने देखा भी है, कभी कुछ ऐसी चीज़ें सुनने को नहीं मिली।
सबके साथ हाँ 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 हाँ।
एक अपने आप को मजबूती के साथ रखना बहुत ज़रूरी भी होता है, एक दायरा बनाना भी ज़रूरी होता है।
बिल्कुल हाँ।
तो कहीं ना कहीं गलती लड़कियों की भी है कि आप जानती हैं कि शादीशुदा हैं, उसके बाद भी आप इस तरीके का रिलेशन बनाती हैं।
जी। अ, देखिए जहाँ तक बात है कि जो आपने बोला कि मैं मैं क्यों नहीं पढ़ी, क्योंकि मेरा क्लियर था कि मुझे अ, इन सब प्यार मोहब्बत के चक्कर में पड़ना ही नहीं है, मुझे सिर्फ काम करना है, फोकस करना है।
जी। हम्म।
और एक चीज़ और भी थी, कहीं ना कहीं ये था कि घर वालों को भी जवाब देना था कि मैं अगर वहाँ पे काम करने गई हूँ तो मैं सिर्फ काम ही मैं कर रही हूँ, ऐसा नहीं कि प्यार मोहब्बत में पढ़ रही हूँ।
हम्म। हम्म।
तो वो मेरा तो क्लियर था कि मुझे प्यार मोहब्बत नहीं करना है इंडस्ट्री में आके, तो बिल्कुल भी नहीं।
हम्म।
और जहाँ तक आप जो बात बोल रही शादीशुदा की पहले पता होता है और फिर वो लोग प्यार करते हैं, तो उसके लिए सबसे मेन चीज़ ये है कि जैसा कि काजल जी ने बताया, जितने भी जो कुछ हीरोज़ हैं वो वाकई में यही चीज़ बोलते हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
कई तो हीरो इवन यहाँ तक कहते हैं कि हमारी वाइफ पागल है, मेंटल है, दौरे आते हैं, ऐसी है वैसी है, झगड़ा करती है और मैं तो उसको छोड़ने छोड़ने वाला हूँ। मतलब एक इतनी इमोशनली एक स्टोरी वो लोग क्रिएट करते हैं ना कि अगले को ऐसा लगता है कि हाँ यार बेचारा कितना फंसा हुआ है, माय गॉड, इश यार, हाँ चलो ठीक है अब तो इसका डिवोर्स हो ही ठीक है जाएगा।
हम्म। बेचारा। हम्म। हम्म।
ये मैं ये मैं किसी एक इंसान के लिए नहीं बोल रही हूँ, जितने कुछ जो हीरो जो हीरोइनों को फंसाना चाहते हैं, जो उनको चाहते हैं कि हाँ कि वो लोग उनकी लाइफ में आए, तो ऐसी बात नहीं हीरो ही, इवन जितने भी कुछ आदमी हैं जिनकी शादी जो शादी हो चुकी है, अगर उनको कोई भी लड़की अपनी लाइफ में चाहिए, फिर वो चाहे हीरो हो चाहे बिजनेसमैन हो, एक सिंपल इंसान हो, तो वो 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 लड़की को इमोशनल स्टोरी बताएगा बताएगा मेरी मेरी पत्नी काम नहीं करती है, मेरी माँ को मारती है।
हम्म। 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 एक इमोशनल स्टोरी।
कहीं तो लोग उल्टा इतना उल्टा बोल देंगे कि अगली बंदी करेगी तो तो उसको लगता है कि चलो अभी तो ये अलग मतलब हो गई तो मेरी इससे हो जाएगी शादी, वो बंदी उसके झांसे में आ जाती है और कहीं ना कहीं प्यार करना शुरू कर देती है। और जब वो बंदी एक मुकाम पे आने के बाद में बोलती है कि अब हम शादी कब कर रहे हैं, अब मुझे शादी करनी है, तब वो जो भी कोई एक्स वाई जेड बंदा होता है वो तब पीछे हट जाता है, नहीं नहीं मेरे लिए तो मेरे मेरी पत्नी सब कुछ है या मेरे घर वाले ही सब कुछ है। तब वो उसकी लाइफ के साथ में खेलता है जब तक वो टॉय बना के रखता है कि हाँ ये एक बंदी है, इससे मैं प्यार करूँ मोहब्बत करूँ, जब तक सब कुछ सही है तब तक ठीक है, उसके बाद में जिस दिन शादी की बात आती है उस दिन वो पीछे हट जाता है।
मैम ये सवाल मेरा भी है और कई लोगों का भी है कि जब पुरुषों के पास कुछ नहीं रहता तो महिलाओं के चरित्र पे बोल देते हैं। बड़ा आसान होता है कि चरित्र खराब था, वो ऐसी थी, वो ऐसी थी, और ये बात कभी हमेशा ही होते आई है। अगर हम पुराने चीज़ों को भी देखें तो कई ऐसी एक्ट्रेस हैं जिनके चरित्र पे काफ़ी कुछ बोला गया, लेकिन आज स्ट्रांगली खड़ी हैं।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म,
इस बात को आप एग्री करती हैं, मानती हैं?
हम्म। देखिए एक्चुअली में क्या होता है ना, जब कोई इंसान किसी एक पे उंगली उठाता है, अगर मैंने इनको, अब मैं आप पे उठा रही हूँ कि आपने ऐसा क्यों किया, तो तीन उंगली खुद पे उठती है, बट वो इंसान उस चीज़ को नहीं देखता है। वो इंसान खुद क्या है उसको वो कभी जज नहीं करता है। लड़कों के पास एक ही हथियार होता है कि अब वो किस टाइप से अगली बंदी को नीचा दिखाएंगे, वो जो पता है नहीं पता है, बस सामने वाली बंदी के चरित्र पे उंगली उठाते हैं, तुम ऐसी, तुम वैसी, तुम ये, तुम वो, जबकि वो खुद वैसे होते हैं। और जो इंसान जैसा होता है ना उसको सामने वाला भी इंसान वैसा ही दिखता है। तो ये बात तो फैक्ट है कि इनके पास और कोई हथियार नहीं होता है, इसलिए उल्टा सीधा बोल के मतलब ये चाहता है कि कहीं ना कहीं गर्ल्स डोमिनेट हो जाए और वो इनकी इनसे दबे।
हम्म।
तो मैं जहाँ तक जानती हूँ आजकल की लड़कियाँ चेंज हो चुकी हैं, वो दबने वाली नहीं है। और मैं तो ये चीज़ मैं बोलना चाहूँगी जिसको भी जो खुल के बोलना है बोले, अच्छी चीज़ है, बट आगे के लिए वो रखें, ध्यान रखें, सबक लें कि ऐसे लोगों से दूर रहें और अपना काम करें अच्छे से और, और आगे बढ़ें। और जो भी बॉयज़ हैं इंडस्ट्री के हैं, जैसे इंडस्ट्री के बाहर के हैं, अगर वो शादीशुदा हैं तो उनको बाहर अफेयर करना ही नहीं चाहिए, क्योंकि वो कहीं ना कहीं अपनी वाइफ को धोखा देते हैं। जो अगली बंदी आती है उसको इतने प्यार के ख्वाब दिखाते हैं और फिर उसको भी चीट करते हैं। अगर आप मैरिड हो, आपके घर में पत्नी हो और आप उससे उतना ही प्यार करते हो, तो आप फिर बाहर अफेयर क्यों करते हो? आपको नहीं करना चाहिए, ये चीज़ बहुत गलत है।
ये एग्जाम्पल उन्होंने दिया था कि डिफेंडर से उतर के तुम ऑटो में जाओगी तो तुमको वापस डिफेंडर में कौन बैठाएगा। तो क्या महिलाएं अब यही रह गई हैं कि आपके साथ जब तक काम करे वो डिफेंडर है, जब आपके साथ नहीं रहे? क्योंकि काजल राघवानी चार साल से भोजपुरी इंडस्ट्री से काफ़ी दूरी बनी हुई है।
अच्छी एक्टर नहीं, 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 दूरी नहीं है, उन्होंने बहुत सारी पिक्चरें की हैं, बहुत बहुत अच्छी एक्ट्रेस हैं वो, और अभी भी वो काफ़ी सारी पिक्चरें कर रही हैं बैक टू बैक।
हम्म, हम्म,
तो चार साल से इंडस्ट्री से दूर वो बिल्कुल भी नहीं है।
हम्म,
आप ये बोल सकते हैं किसी एक इंसान से वो दूर हैं, बट इंडस्ट्री में तो बहुत काम कर रही है।
जी।
सिर्फ मुझे खेसारी जी के साथ मैंने बहुत सारी पिक्चरें की हैं, इवन, इवन हमारा बॉन्डिंग भी बहुत वो रहा, अच्छा रहा है, और वो मेरे बहुत अच्छे दोस्त भी हैं, हमने शोज़ भी किए हैं बहुत सारे।
हम्म। तो मैम आपने क्या उनको समझाने की कोशिश की जिस तरीके से उन्होंने एक लड़की के बारे में ऐसा कहा आपने?
मैं, मैं बताती हूँ, जब, जब वो इंटरव्यू आया तो मुझे वही चीज़ सबसे ज़्यादा हर्ट हुआ और बहुत फील हुआ कि खेसारी जी को ये सब बोलना नहीं चाहिए था, बिल्कुल भी नहीं बोलना चाहिए था। किसी की तुलना किसी चीज़ से करना ये बहुत वाहियत बात है, ये नहीं करना चाहिए। खेसारी जी को मैं एक ही चीज़ चाहूँगी बोलना कि वो इतने अच्छे एक्टर हैं, इतने अच्छे सिंगर हैं, टैलेंट है, तो वो कहीं पे भी जा रहे हैं तो प्यार से अपने बारे में बात कीजिए, चीज़ें कीजिए। किसी भी गर्ल्स के लिए या किसी भी एक्ट्रेस के लिए किसी भी महिला के लिए उन्हें कभी कुछ उल्टा बोलना ही नहीं चाहिए, जो जो कि उनको शोभा देता नहीं है। वो इतने बड़े एक्टर होने के बाद में अगर वो किसी के लिए भी ऐसे बोल रहे हैं तो वो चीज़ बहुत गलत है, मैं उसके खिलाफ हूँ।
हम्म। काजल जी ने कई इल्ज़ाम लगाए, आपने तो बड़े करीबी से दोनों को जाना है, क्या उन इल्ज़ामों में कुछ सच्चाई है? न्यूड फोटोज़, बरगलाना लड़कियों को और स्टेज शो को आप कैसे देख रही हैं?
स्टेज शो को ये देखिए, स्टेज शोज़ अच्छे होते हैं और काफ़ी सारे, इवन मैंने खुद ने भी मनोज तिवारी जी के साथ बहुत सारे शोज़ किए हैं, रवि किशन जी के साथ, पवन सिंह के साथ में, खेसारी जी के साथ तो मैंने बहुत सारे शोज़ किए हैं। तो जहाँ तक आप बोले स्टेज शो की बात, तो मंच मंच की है बात, कौन आर्टिस्ट किस मंच पे शो करता है वो एक आर्टिस्ट की चॉइस होती है कि हमें अच्छा नहीं, हमें गवर्नमेंट के शोज़ ही करना है, हमें ऐसे इवेंट ही करना है।
हम्म।
तो मैंने अभी तक जितने भी शोज़ किए तो मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है और इवन ऑडियंस के साथ भी, इवन जितने हीरो के साथ में मैंने परफॉर्म किया है तो मेरा एक्सपीरियंस अच्छा है, तो मैं अच्छा ही बोलूँगी शोज़ को।
जी, और खेसारी लाल यादव पे जो इल्ज़ाम लगे हैं उसको कैसे देख रही हैं आप?
देखिए, मैं उस टाइम उन लोगों के बीच में तो थी नहीं और फिलहाल हम लोग इंटरव्यू करने आए हैं अवार्ड शो का और आप उन आप खेसारी जी को लेके, काजल जी को लेके इतनी सारी बातें कर रहे हैं, तो मुझे लगता नहीं है कि हम लोग को इससे ज़्यादा और कुछ बात करनी चाहिए।
हम्म। जी जी।
बाकी जो बात थी, आपने मुझसे पूछा कि ऐसा कुछ हो रही है चीज़ें, तो मैंने बोला कि हाँ, मैं काजल के साथ हूँ।
हम्म। जी, आ, आपसे जानना चाहेंगे कि लड़कियां कैसे आगे बढ़े, भोजपुरी इंडस्ट्री में आना चाहिए और डट के काम करना चाहिए, शॉर्टकट रास्ता नहीं अपनाना चाहिए।
देखिए, अभी तो जितनी भी जो भी इंडस्ट्री में आना चाहती हैं, जितनी भी एक्ट्रेस को जो चाहती हैं कि हम लोग इन एक्ट्रेस की तरह बने, जितनी भी लड़कियां हैं भोजपुरी में नहीं, बॉलीवुड किसी भी इंडस्ट्री में जो भी आना चाहते हैं, अभी सबको पता है कि क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, कैसे काम करना है। तो मेन चीज़ है अपने आप को मजबूत रखें, अपने बलबूते पे काम करें। किसी का भी सहारा लेंगे तो एक टाइम तक के लिए वो सहारा आपके पास होगा, उसके बाद नहीं होगा। तो इसीलिए अपने देखिए खुद करेंगे काम तो कोई क्या कर रहा है, कोई क्या नहीं कर रहा है, कोई हेल्प कर रहा है नहीं कर रहा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
जी।
मैं हूँ, मैं अपने मैं अपने दम पे आज तक मैंने काम किया और मैं अभी भी अपने दम पे काम कर रही हूँ, तो मुझे किसी का फ़र्क ही नहीं पड़ता है कौन सपोर्ट कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, कौन पिक्चर से हटवा रहा है, कौन क्या कर रहा है। मुझे तब भी नहीं था फ़र्क और ना ही मुझे आज है। तो इसलिए मैं बोलती हूँ जैसे मैं काम कर रही हूँ, मैं चाहती हूँ जितनी भी यहाँ पे और आए बंदे ऐसे काम करें, अपने काम के ऊपर फोकस करें। और प्यार मोहब्बत के चक्कर में तो भाई जब तक ऐसा नहीं हो कि ये बंदा बहुत ही अच्छा है तब तक नहीं पड़े।
लगता है आपका एक्सपीरियंस ख़राब है प्यार मोहब्बत में भी।
प्यार मोहब्बत में एक्सपीरियंस ख़राब नहीं, इतना सब देख देख के ना आसपास के, अभी तो मतलब फ्रैंकली स्पीकिंग मैं मैं बताती हूँ कि इतना सब कुछ जो देख रही हूँ, शादियाँ हो रही हैं, डिवोर्स हो रहे हैं, चीज़ें हो रही हैं, किसी का शादी के बाद किसका अफेयर चल रहा है, किसी का कुछ हो रहा है, तो ये सब देख देख के ना मेरी शादी पे से मतलब एक बोलते विश्वास उठ गया है।
विश्वास हो गया।
घर वाले बोलते हैं कि बेटों की पसंद है, शादी करनी है, हम लोग चाहते हैं शादी अब कर लो, तो ये सब माहौल देख के ना मेरी शादी करने की बिल्कुल इच्छा नहीं है। मेरा मन एकदम उठ गया है कि नहीं, मेरा <laughs> मैं सिंगल ही रहना चाहती हूँ।
ये सब देख के आपके फैंस बहुत खुश होंगे कि अभी तो मैम शादी।
हाँ, इसलिए बोल रही हूँ मैं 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 चाहती हूँ मैं सिंगल ही रहूँ फ़िलहाल तो, मेरा कोई मूड नहीं है शादी करने का, तो अभी मैं आ, कुछ सालों तक और भी सिंगल ही हूँ और पता नहीं भगवान ने चाहा तो देखती हूँ कोई बहुत अच्छा बंदा मिलेगा तो शादी करूँगी, वरना शायद मैं शादी भी नहीं करूँ।
देखिए, सीधे तौर पे आपको हम लाइव एग्जांपल दिखा रहे हैं कि अगर आप चाहते हैं कि आप इंडस्ट्री में आए तो आप अपने बलबूते भी काम कर सकते हैं, आपको किसी की ज़रूरत नहीं है।
नहीं
और सीधे तौर पे इतने सालों से काम कर रही हैं, हर सुपरस्टार के साथ इन्होंने काम किया और शॉर्टकट नहीं अपनाया और यही बात है और यही खासियत है और इसीलिए अभी तक जानी जाती है, कोई कंट्रोवर्सी से लेना देना नहीं है, खुल के बोलती है।
बिल्कुल नहीं रहता है।
और देखिए इनके फैंस के लिए अच्छी खबर है कि अभी भी सिंगल है, आपके पास भी मौका है अगर आप अच्छे होंगे।
यस, तो मैं शादी कर सकती हूँ, तो मैं शादी के बारे में सोच सकती हूँ, मैं शादी कर सकती
अच्छा, लड़का कैसा चाहिए, आखिरी सवाल रहेगा।
हूँ। देखो सबसे मेन चीज़ तो धोखेबाज तो बिल्कुल ना हो, शादी लॉयल बंदा हो, शादी के बाद ऐसा नहीं कि उसके बाहर वो चल रहा है फिर चल रहा है, तो ये चीज़ मैं बिल्कुल नहीं चाहूँगी।
लॉयल मिल जाए बस,
अच्छा हो, मुझे प्यार करे, मेरा ख्याल रखे, आहा, और मुझसे काम वाम की उम्मीद ज़्यादा नहीं रखे कि <laughs> मैं कि मुझे उतना काम करना नहीं आता।
खुद ही बिजी रहे,
नहीं नहीं, मैं ये भी बताना चाहूँगी कि मुझे बहुत ज़्यादा काम करना नहीं आता, पता चले वो कोई बोले ओह वाइफ आ गई तो पूरा घर का काम यही करेगी।
खाना बनाए।
हाँ, खाना कभी कभी मूड आ गया तो बना दूँगी, ऐसी बात नहीं है, बट हाँ लड़का अच्छा हो, मुझे प्यार करे, मुझे चीट ना करे, मेरे साथ अच्छे से रहे।
देखिए क्राइटेरिया भी बता दिया, अगर आप इस क्राइटेरिया पे उतरते हैं तो खड़े उतरेंगे तो आपके चांसेस है और खुशखबरी भी है, दो तीन साल आप पूरा ट्राई कीजिए।
खरे उतरेंगे तो
और सबसे बड़ी बात है कंट्रोवर्सी से दूर रहना सबसे बड़ी बात होती है, स्पेशली भोजपुरी इंडस्ट्री में, क्योंकि ये इंडस्ट्री ही जानी जाती है और आजकल जिस तरीके का माहौल भोजपुरी में चल रहा है काफ़ी ज़्यादा विवादों से घिरी हुई है।
यस,
अब जो भी चीज़ें काजल राघवानी के साथ हुई और अनुपमा यादव के साथ हुई वो सरासर गलत हो रही है और इसके लिए हर लोग उनके साथ खड़े हैं।
बहुत गलत है, नहीं होना चाहिए।
और काजल राघवानी जिस तरीके का सपोर्ट मांग रही है, भोजपुरी इंडस्ट्री की हर हीरोइन उनको सपोर्ट देने के लिए खड़ी है, तो आप ये नहीं कह सकते कि भोजपुरी इंडस्ट्री आपके साथ नहीं है। आप बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।